नमस्कार, JanbhawnaTimes में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि प्रमुख मूल्यों के खिलाफ अपना जीवन समर्पित करने वाले भारतीय सामाजिक दार्शनिक महात्मा ज्योतिराव गोविंदराव फूले की आकांक्षाओं और गतिविधियों को इस देश में सभी क्षेत्रों में समानता के साथ रहना चाहिए। kcr ने ये बातें महात्मा ज्योतिबा फूले की एक सौ संतानवे जयंती के अवसर पर कही और देश के लिए फूले की सेवाओं और बलिदानों को याद किया। सीएम kcr ने कहा है कि ज्योतिबा फूले ने लगभग दो सौ साल पहले जाति और लैंगिक भेदभाव के खिलाफ दलित, आदिवासी और बहुजन समुदायों के उत्थान के लिए गतिविधियां शुरू की थी। सीएम ने कहा है कि उनके द्वारा अपनाए गए सामाजिक समानता के मार्ग ने उस समय के भारतीय समाज में पारंपरिक सामाजिक मूल्यों और व्यवस्थाओं को मौलिक रूप से बदलने का मार्ग प्रशस्त किया। उन्होंने कहा है कि फूले की गतिविधियों ने महिलाओं और दलित बहुजनों को गुणात्मक परिवर्तन की दिशा में लामबंद करने के लिए प्रेरित किया है। सीएम kcr ने याद दिलाया कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने खुद महात्मा फूले को अपना गुरु घोषित किया था। उन्होंने कहा है कि तेलंगाना सरकार jyotirao phule जैसे महान लोगों की महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए अपनी प्राथमिकता के क्रम में विकास और कल्याणकारी गतिविधियों को लागू कर रही है। महात्मा ज्योतिबा फूले से मिली प्रेरणा से मुख्यमंत्री kcr ने कहा है कि तेलंगाना राज्य सरकार भेदभाव का प्रतिकारक है विकास और इस नीति पर चलकर कमजोर वर्गों के विकास की दिशा में काम कर रही है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य सरकार की ओर से लागू की गई विकास और कल्याणकारी योजनाओं से तेलंगाना में दलितों, आदिवासियों, बुजुर्गों, कमजोर वर्गों और महिलाओं ने सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और शैक्षणिक रूप से बेहतर परिणाम प्राप्त किए हैं और सामाजिक समानता की ओर अग्रसर हुए हैं। सीएम kcr ने कहा है कि राज्य सरकार द्वारा चलाए जा रहे अधिकांश कार्यक्रमों का लाभ बहुजन समाज को मिल रहा है। सीएम kcr ने कहा है कि तेलंगाना सरकार के इस प्रयास के पीछे महात्मा फूले के आदर्श और महत्वाकांक्षी लक्ष्य हैं। सीएम kcr ने साफ कर दिया है कि तेलंगाना में मिल रही सफलताओं को देखते हुए तेलंगाना सरकार भारतीय समाज में सभी वर्गों और सभी समुदायों के लिए समानता लाने की दिशा में अपनी गतिविधियों को जारी रखेगा। बाकी खबरों के लिए आप हमारे website W W W dot the J B T dot com को लॉगिन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए JanbhawnaTimes. नमस्कार।